हेलो बच्चों, let's read the question. The question says homoleptic complex from the following complexes is, और यहाँ पे हमको चार ऑप्शन दिया हुआ है। सो क्वेश्चन में हमको ये कह रहा है कि जो चार ऑप्शन हमें दिया हुआ है उनमें से कौन, कौन सा कॉम्प्लेक्स होगा जो Homoleptic कॉम्प्लेक्स होगा। सो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम जो की कंसेप्ट यूज करेंगे वो होगा हमारा homoleptic and heteroleptic complex का कंसेप्ट, कॉम्प्लेक्स। सो ये कंसेप्ट हम यहाँ पे यूज करेंगे और इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब हम देखते हैं Homoleptic कॉम्प्लेक्स हम किसे कहेंगे। सो ये एक ऐसा कॉम्प्लेक्स होता है जिसमें हमारा जो मेटल एटम होता है, मेटल एटम वो बाउंड होता है सिर्फ एक ही तरह के लिगेंड से। Metal atom bound to only one type of ligand. और जो हेटेरोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स होता है इसमें हमारा जो मेटल एटम होता है वो बाउंड होता है दो या फिर उससे ज्यादा लिगेंड के साथ। So metal atom bound to two और more than two type of ligands. So heteroleptic complex में जो मेटल एटम होता है वो बाउंड होता है दो या फिर उससे ज़्यादा लिगेंड के साथ। अब हम सारा ऑप्शन को वन बाय वन देखेंगे। सो जो पहला ऑप्शन हमें दिया हुआ है वो है triamine tri aqua chromium three chloride. So इसका फॉर्मूला हो जाएगा C R N H three three H two O three और सी एल थ्री। सो यहाँ पे दो तरह के लिगेंड है, सो इस वजह से यह हमारा Homoleptic कॉम्प्लेक्स नहीं होगा क्योंकि ये एक हेटेरोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स है, है। अब हम ऑप्शन बी को देखेंगे। सो इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा K three potassium tri oxalato aluminate. So इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा K three A L C two O four thrice. So यहाँ पे सिर्फ एक ही तरह का लिगेंड है, सो इस वजह से ये जो कॉम्प्लेक्स होगा ये एक Homoleptic कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। So the correct option for this question will be option B. अब हम ऑप्शन सी एंड डी को देख लेते हैं। सो ऑप्शन सी में हमें दिया हुआ है कि di amine chlorido nitrito N platinum, और इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा P T N H three two C L N O two. यहाँ पे तीन तरह का लिगेंड होता है, सो इस वजह से ये हमारा Homoleptic कॉम्प्लेक्स नहीं होगा क्योंकि ये हेटेरोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। अब हम ऑप्शन डी देखेंगे। ऑप्शन डी में हमें दिया है कि penta ammine carbonato cobalt chloride. So इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा C O N H three five C O three C L. So इस कॉम्प्लेक्स में दो तरह का लिगेंड होता है, सो इस वजह से ये Homoleptic कॉम्प्लेक्स नहीं होगा, ये एक हेटेरोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। सो जो हमारा फाइनल आंसर होगा वो होगा potassium trioxalato aluminate three. So the correct option for correct option for this question will be option B. I hope you understood it very well. All the best.